हेलो, मैं रिसर्च एनालिस्ट गौरव शर्मा आज आपको बाजार से जुड़ी वो महत्वपूर्ण जानकारियाँ देने की कोशिश करूँगा जिस तरफ शायद आपका ध्यान नहीं गया होगा और बाजार की इस नॉइस के अंदर हो सकता है आप कुछ इंपॉर्टेंट डेटा को मिस कर गए हो। तो देखिए, लगातार तीसरे दिन भी डाउ जोन्स के अंदर एक मंदी का माहौल देखा गया, एक प्रॉफिट बुकिंग का माहौल देखा गया और डाउ जोन्स अपने पिछले हाई के नीचे की तरफ क्लोज होते हैं। तो कहने का मतलब निकल कर आता है कि डाउ जोन्स पर ऊपर के लेवल पर एक अच्छी बिकवाली लगातार तीन दिनों से हम लोगों ने ऑब्जर्व की है। अब देखिए, आगे की तरफ जब हम बढ़कर चलते हैं तो सबसे पहला संकेत तो हमारे को ग्लोबल मार्केट से जो मिला वो एक नेगेटिव संकेत मिला। यहाँ दूसरी तरफ हम लोग जाते हैं तो हम देखते हैं कि एफ आई और डी आई के डेटा को अगर देखकर चला जाए तो एफ आई भी अभी भी मार्केट के अंदर नेट सेलर की तरह निकल कर आए हैं। मतलब एफ आई अभी भी मार्केट के अंदर ऊपर के लेवल पर प्रॉफिट्स को बुक ही करके चल रहे हैं और कहीं ना कहीं मार्केट के अंदर 19,500 एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की तरह काम कर कर चल रहा है। अब देखिए, मैं कुछ बातों की तरफ आपका ध्यान लेकर चलना चाहता हूँ। देखिए, मार्केट के अंदर उन्नीस दो सौ अट्ठानवे का लो और मार्केट के अंदर उन्नीस दो सौ पच्चीस का एक स्ट्रॉन्ग बेस, तो कहीं ना कहीं मार्केट पार्टिसिपेंट्स के उस वैल्यूज़ को दर्शाता है कि उन्नीस दो सौ पच्चीस के stoploss को लेते हुए मार्केट पार्टिसिपेंट्स ने अपनी कुछ पोजीशंस को लॉन्ग में क्रिएट किया होगा और मार्केट में 19,500 तक मार्केट कल जाता भी है। अब बात ये निकल कर आती है कि जिन लोगों ने उन्नीस दो सौ पच्चीस का stoploss लेते हुए उन्नीस दो सौ अट्ठानवे के पास अपनी पोजीशन को क्रिएट किया होगा तो क्या उनका टारगेट केवल उन्नीस हज़ार पाँच सौ रहा होगा? तो देखिए, मैं कुछ बातों की तरफ आपका ध्यान लेकर चलना चाहता हूँ कि मार्केट के अंदर मार्केट पार्टिसिपेंट जब भी कभी काम करके चलते हैं तो वो काम करते हैं बहुत ही लॉजिकल तरीके से, मतलब मैथमेटिकल तरीका उनका चलता है। मार्केट में ऊपर के लेवल पर उनका प्रॉफिट को बुक करना, नीचे के अपने उस लेवल पर जिस लेवल के पास में वो लोग लॉन्ग क्रिएट करके गए थे वापस से अपनी पोजीशन को क्रिएट करना, कहीं ना कहीं मार्केट में एक कंसोलिडेशन के लेवल को दर्शाता है कि अब अगर मार्केट में उन्होंने ऊपर के लेवल पर प्रॉफिट बुक करना स्टार्ट किया तो जो लेवल्स हमें देखने को मिलेंगे वो उन्नीस दो सौ पच्चीस के टूटते हुए भी दिखाई दे सकते हैं। ये एक इंपॉर्टेंट बात है। क्यों? उसका रीज़न समझिए। मार्केट में अगर आपने किसी भी चीज़ को थोड़ा महंगे पे बेच के आप ऑलरेडी प्रॉफिट के अंदर बैठे हुए हो, नीचे आने के बाद में वापस से आपने उस प्रॉफिट को री इन्वेस्ट किया और पोजीशंस को लॉन्ग करा, तब उस कंडीशन में अब आपके पास एक छोटा सा टारगेट भी आपको एक बड़ा प्रॉफिट दे सकता है। और उस कंडीशन में अब आप जो प्रॉफिट गेन करके चलोगे तो वापस से अगर आप उसको एज पर चार्ट्स पे डेटा के मेजर करने चलोगे तो जो अगली वैल्यू निकल कर आती है वो और नीचे की निकल कर आती है। तो क्या मार्केट के अंदर हम लोग आने वाले दिनों में और ज़्यादा गिरावट का अंदाज़ा लगा सकते हैं, अंदेशा देख सकते हैं? तो देखिए, मैं यहाँ पर आपसे ये कहना चाहूँगा कि मेरी किसी तरीके की कोई आपको रिकमेंडेशन नहीं है, लेकिन हाँ इतना ज़रूर है जब तक मार्केट वापस से 19,650 के लेवल को रिक्लेम नहीं कर लेता, जिसके अंदर हम लोगों ने उन्नीस छः सौ पचास से लेकर उन्नीस आठ सौ पैंतीस के बीच में एक अच्छा कंसोलिडेशन हम लोगों ने ऑब्जर्व किया था, तब तक मार्केट को लेकर हमारा व्यू बुलिश अभी नहीं बनता है। क्या हम मार्केट को लेकर बेरिश हैं? तो देखो, मैं फिर आपको ये बता चुका हूँ कि मार्केट के अंदर हम लोगों ने जब रिवर्सल को कैच किया था तो हम लोगों ने उसके अंदर एक अच्छी रैली को ऑब्जर्व कर चुके हैं। तो मार्केट में अब इस समय पर फर्दर और बड़ी गिरावट का अंदाज़ा लगाना थोड़ा सा मुश्किल है। तो उन्नीस छः सौ पचास से उन्नीस आठ सौ पैंतीस के बीच में मार्केट का कंसोलिडेशन एक नए डिस्ट्रीब्यूशन को या एक नए आपके पास में एग्रेसिव बाइंग मोड को दर्शा कर चलेगा, जो कि अभी इस समय पर मार्केट से नदारद है। तो मेरा व्यू इस समय पर मार्केट को लेकर वेट एंड वॉच का है। जब तक मार्केट उन्नीस छः सौ पचास के नीचे है तब तक हमारा व्यू बुलिश नहीं है और मार्केट के अंदर हम लोग अपॉर्चुनिटी सेल ऑन राइज की ढूंढ कर चलेंगे। लेकिन जैसे ही मार्केट उन्नीस छः सौ पचास के बाद पहुँचेगा तो जिन लोगों ने उन्नीस पाँच सौ पचास के आसपास कहीं पर सेल को क्रिएट किया होगा तो उनका stoploss उन्नीस छः सौ पचास रहा होगा। तो मार्केट में उन्नीस छः सौ पचास के क्रॉस करने के बाद में मार्केट में एक्सपेक्टेशन शॉर्ट कवरिंग की आ सकती हैं, ये मेरा मानना है। Thank you so much, all the best.